हेलो फ्रेंड्स में अकान्शाजीके विटकानशा में आपका स्वागत करती हूं हम हमारे फर्वरी महींने का करेंट आफ यह पढ़ने वाले हैं और फर्वरी चेप में क्या होगा आपका जन्वरी का भी कपार रहे इसी तरहे हम फर्वरी के कर लेंगे टॉप जो भी कोशन आएंगे फरवरी से फरमर अगस्त तक पूरा कर लेंगे ताकि आपके पास एक बहुत सरल तरीके का करेंट आफ्यार हो जाए क्या होता है कि हमको मिलती तो है करेंट अप्ट प्रश्ण है जिनको हम पांच पार्ट में कबर करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला है भारत में कोरोना वायरस संक्रमर के पहले मामले की पुस्टी किस राज्य में हुई किस राज्य में हुई थी केरल में हुई थी बुहाल से चीन के बुहाल से एक शात्र लोटा था और वहां पे जो है एक कोरोना वायरस संक्रमर के पहले मामले की पुस्टी हुई जहां से यह पूरे भारत में फैला दूसरा है विश्व के सबसे ज्यादा ट्रैफिक वाले सहरों में पहले इस्थान पर कौन सा सहर है मतलब सबसे जदा ट्रैफिक विश्व में कहा होती है तो यह है बेंगलूरू में तो नीचे description में आपको इंस्टा मोजो की link मिल जाएगी वहाँ से आप इसकी जो PDF है वो 35 रुपय में ले सकते हैं मैंने उसको तैयार करके वहाँ पे upload कर दिया है next है हाली में भारत के किस star जबलिन तोख्राडी ने Tokyo Olympic 2020 के लिए qualify किया है तो वह है नीरत चोप्रा भारत के जावलिन तोख्राडी ने Tokyo Olympic 2020 के लिए qualify किया है वह है नीरत चोप्रा next है एक फरवरी को budget किसके द्वारा pace किया गया एक फरवरी को budget निर्मला सीता रमन के द्वारा pace किया गया बजट 2020 में निर्विक नाम की एक स्कीम लाई गई थी ये किसके लिए थी तो छोटे निर्यातक और उद्वमी के लिए ये स्कीम लाई गई थी ये कोशन है उल्टा भी पूछा जा सकता है कि छोटे निर्यातक और उद्वमी के लिए कौन सी स्कीम लाई गई है तो निर्वि यह पहुंचाया गया है तो ऑप्रेसिंद बनीला किस देश में चक्रवास प्रभावित इलाकों में राहत पहुंचाने के उद्देश से आरम हुआ तो यह मेडा कास्का जो हिंद महासागर में वहां पर आरम हुआ भारत और बंगलादीच के देश के भी सेतु सैने संभ्या स संप्रीती 2020 का संचालन कहां किया जाएगा तो जो संप्रीती 2020 का संचालन ने मेगाले में किया जाएगा कब से कब तक किया जाएगा 3-6-16 जनवरी के बीच संप्रीती संप्रीती जो अभ्यास है वो भारत और बंगलादेश के बीच होता है याद रखिएगा और 3-16 जनवर पहला कौन सा है पहला अमेरिका है तो बीश्व का दूसरा बड़ा हत्यार उत्पादक देश्चीन है और पहला कौन सा है पहला अमेरिका है एक से विदेशी फुटवाल कलब के साथ जुड़ने वाली पहली भारती महिला फुटवालर कौन बनी है तो विदेशी फुटवाल क के लिए रवाना किया भारत की पहली फूड ट्रेंड को वित्वर्स 2020-21 में GDP ग्रोथ कितनी रह सकती है वित्वर्स 2020-21 में GDP ग्रोथ रह सकती है 6-6.5 परतीसद चालू वित्वर्स में GDP ग्रोथ कितने रहने का नुमान है 5 परतीसद इसका next part हम कल पढ़ेंगे फ्रेंड्स आज हम 30 कोश्चन इसके कर लेंगे ऐसे 5 दिनों में ही हमारे 150 कोश्चन कंप्लीट हो जाएंगे चालू वित्वर्स में GDP ग्रोथ कितने रहने का नुमान है 5 वीजदी IT कंपनी IBM का नया मुख कारेकारी अधिकारी के से न्युक्त किया गया है अर्विंद कृष्णा को न्युक्त किया गया है IT कंपनी IBM का नया मुख कारेकारी अधिकारी या CEO केंद्री प्रत्यक्ष कर बोट सीमा सुल्क बोट का नया चेर्मेन के से न्युक्त किया है तो कैंदरिये प्रत्यक्षकर वोट जो है उसका नया Chairman किसे बनाया, तो M. अजीत कुमार, वेथ प्रणफ कुमारदास का इस्थान लेंगे, नेक से P. अणुरी लंकेश पुरुसकार के लिए किस पत्रकार को चुना, तो यूसुप जमील को चुना प्रत्रकार कुचंगे, यूसुप जमील को चुना और ये जो पुरुसकार है वो जम्मू कश्मीर का उतक्रष्ट पुरुसकार है पत्त काईता पुरुसकार नेक्स्ट है वित्वंत्री निर्मला सीतारामन ने 2024 तक देश में कितने नए एयरपोर्ट बनाने की घोशना की है तो वित्वंत्री जो निर्मला सीतारामने वो 2024 तक 100 एयरपोर्ट बनाएंगी नेक्स्ट है केंद्री मंत्री मंदल दोरा अर्दू अनुमूदत वर्दमान वंदरगा को किस राज में स्थापित किया जाना प्रस्तावित है तो महारास्ट में जो वर्दमान वंदरगा है वो कहां स्थापित होगा महारास्ट में स्थापित होगा नेक्स टेप बैसल कर्वेंशन का संबंद किस से है तो प्लास्टिक के अपसिस्टों से है महिला रास्टी भारत तोलन चैंपियंशिप में दो हजार बीस में स्वन्ट पदक विजेता कौन महिला खिरारी रही है महिला रास्टी भारत तोलन चैंपियंशिप में तो ये रही है है, राखी हलदर, जो है, वहिला रास्टी बहरत तोरन चेहपिेसलियएप में विजbility नेक्स्टege इक संस्थान को केंजरी मेंटाकी मेंडल और रास्टी मेंदुय के संस्थान का दर्जा दिया है, ये PPE की मौडल के आधर पर दिया गया, पीपी मौडल के आधर पर ये संचालेथ है, आई-ई-ई-टी भोपाल और इसको रास्टी मेर्पे के संस्थान का दर्जा दिया है, संघाई जो परेटर महुस्ताफ का आयोजन हुआ था, वो कहां हुआ था, तो संघाई परेटर महुस्ताफ है वो आयोज़ थुह था मड़ीपुर में कहा यो जो तुह था मड़ीपुर में हुआ था नेक्स्ट ए मुंबई नेच्चाल हिस्टुरिस सोसाइटिज द्वारा चिलका जील पर इस्थापित पहला छेतरीय के अंदर कौन सा है तो Mumbai Natural History Society दर चिलका जील पर एक छेतरीय के अंदर स्थापित किया है जिसका नाम है वैत साला क्या नाम है इसका वैत साला नाम है नेक्स्ट है डिजिटल बुक्तान सुचकंक बनाने की घोशना किसके द्वारा की गई है आरवी आई के द्वारा डिजिटल बुक्तान सुचकंक बनाने की घोशना की गई है नेक्स्ट है दक्षर अफरीगा के माउंट अकाका कुआ जो सबसे उची चोटी है चड़ने वाले सबसे कम उम्र के परवता रोही कौन बने है अभी हाली में तो बने है कामा कार्थिकेन कामा कार्टे के अन याद रखिएगा कार्टे के अन जो है दक्षड अमरिका के माउंट एका का गुगा जो सबसे उची चोटी उस पे चड़ने वाले सबसे कम उम्रिके परवतारोही बने हैं बारत में इस वादेशी रूप से विक्सस सबसे हलकी और सबसे सस्वती बुलेट रूप जैकेट का नाम क्या है तो भारत निश्व देश में निर्मित की है, सब से हल्की है और सब से सस्ती है, इस जैकिर का नाम क्या है? इस जैकिर का नाम है, भाबा कबच नेक्स्टे वह राज सरकार जिसने भूजल सुधार के लिए भूजल अधीनियम को स्वीकरती दी तो ऐसा कौन सा राज है जिसने भूजल मतलब धर्दी के अंदर जो जल होता है उसके सुधार के लिए भूजल अधीनियम बनाया तो वो है उत्तर प्रदेश नेक्स्ट है देश का पहला रास्टी जैविक खाद महुसब का आयोजन कहा किया गया तो देश का पहला रास्टी जैविक खाद महुसब का आयोजन नई दिल्ली में किया गया अजेब वरियर नामा के उद्धा वाला तो ये इस से भी बदल के आ सकता है और यूग के मितलब तो अजब वारियर नामा की उद्दव भारत किस देश के साथ मिलके करेगा तो UK के साथ करेगा और इसमें करीब 120 सैनिक हिस्सा लेंगे तो अजब वारियर नामा की उद्दव भारत किस देश के साथ करेगा UK के साथ और इसमें लगवग 120 सैनिक हिस्सा लेंगे पहले safety tank पहला safety किस tag company की internet सुरक्षण पहल है तो किस की है ये Google की है पहला safety tag company किस internet सुरक्षण के है पहल है को किसने इसकी पहल की है तो ये है Bulgar की फ्रेंट अभी हमारे 30 वस्ट से जो question है वो हम next video में पढ़ेंगे तब तक कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आप इसकी पीडियाफ लेना चाहते हैं तो नीचे इंस्टा मोजो की लिंक दी हुई या आप वहाँ से इसका पीडियाफ ले सकते हैं ओके फ्रेंस थेंक यू